हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चकली की रेसिपी। यहाँ पर मैंने जो भी मेजरमेंट बताया है सही से आप वही लीजिएगा, तभी आपकी चकली जो है परफेक्ट बन जाएंगे। तो चलिए हम रेसिपी को शुरू कर देते हैं। चकली बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है आधा किलो जितना चावल, ये रेशन का चावल है, 200 ग्राम चना दाल, 100 ग्राम मूंग की दाल, इसका आधा ही लेना है हमें, और मूंग की दाल के आधा ये सभी हमें लेना है। 50 ग्राम पोहा, 50 ग्राम उड़द की दाल, 50 ग्राम साबूदाना, एक चम्मच जितना साबुत धनिया और एक चम्मच जितना जीरा। अब इन सभी में से दाल और चावल को हम धो के लेना है हमें। चावल, चना दाल, मूंग दाल और उड़द की दाल, इन सभी को हम धो के लेंगे एक एक करके। यहाँ पर मैंने पहले चावल को धो लिया है। एक कॉटन के कपड़े में ऐसे हमें सुखाने के लिए रख देना है। धूप में हमें डालने की कोई ज़रूरत नहीं, आप इसे फैन के नीचे भी रख सकते हैं। अब इसी तरह से एक एक करके सभी दाल को अच्छे से धोकर ऐसे ही हमें सुखा लेना है। यहाँ पर मैंने रात भर के लिए छोड़ दिया था सूखने के लिए। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। देखिए अब ये अच्छे से सूख गए हैं। अब हम इन्हें क्या करेंगे, रोस्ट कर लेना है, ड्राई रोस्ट। पहले हम चावल को रोस्ट करके लेंगे। ध्यान रखें कि यहाँ पर हमें थोड़ा सा चावल का कलर जो है वो चेंज होना चाहिए। देखिए अभी अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं इसे निकाल देती हूँ। यहाँ पर मैंने एक कॉटन का कपड़ा लिया है, उसी के ऊपर मैं इसे डाल दूँगी ताकि यह पानी ना छूटे। अब उसी कढ़ाई में हम दाल को भी रोस्ट करके लेंगे। दाल का कलर जो है वो चेंज हो चुका है। अब हम इन्हें भी निकाल देंगे। उसी के ऊपर हमें निकाल देना है। देखिए चावल के ऊपर मूंग की दाल को भी हम रोस्ट करके लेंगे। इसी तरह से हमें सभी दाल को अच्छे से रोस्ट करके एक के ऊपर एक ऐसे डालते हुए ही जाना है। देखिए कलर चेंज हो चुका है, निकाल दें। अब सभी दाल रोस्ट होने के बाद साबूदाना रोस्ट करके लेंगे। ये 50 ग्राम साबूदाना है आधा किलो चावल के लिए। 50 ग्राम पोहा, इसे भी हम रोस्ट करके लेंगे।
एक चम्मच जितना धनिया। धनिया हल्का सा रोस्ट होने के बाद उसी में हम डाल देंगे एक चम्मच जितना जीरा। इन दोनों को मिलाकर अब हम रोस्ट कर लेंगे। इन्हें भी हम निकाल देंगे। इससे स्वाद जो है बहुत ही अच्छा आता है चकली का। ठंडा होने के बाद इन सभी को हम मिला देंगे। अब मैं इसे पीस के लेके आती हूँ बाहर से ही। ध्यान रखिएगा कि हमें बहुत ही बारीक से पीस लेना है। अब हम चकली का आटा गूंद लेंगे। यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी जितना पानी उबलने के लिए रख दिया है। उसी में एक चम्मच जितना तिल डाल देंगे, एक चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च, स्वादानुसार नमक, हींग एक चुटकी जितना। इन सभी को मिला दें। जब पानी उबलेगा तभी हमें आटा डाल देना है। यह है चकली का आटा जिसे मैंने पीस के लाया है बाहर से। यहाँ पर मैंने दो कटोरी जितना आटा डाल दिया है। देखिए दूसरा कटोरी। डेढ़ कटोरी पानी के लिए दो कटोरी जितना चकली का आटा हमें डाल देना है। मिला देंगे अब इन सभी को अच्छे से। यहाँ पर मैंने तेल का इस्तेमाल नहीं किया है। आप चाहो तो यहाँ पर एक चम्मच जितना तेल भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी तेल का इस्तेमाल नहीं किया है। अभी अच्छे से मिला देने के बाद हम इसे ढककर रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए, ताकि आटा जो है वो अच्छे से सेट हो जाए। दस मिनट के बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे। हम इसे सावधानी से प्लेट में निकाल देंगे। अब हमें इस आटे को अच्छे से गूंद लेना है। आप चाहो तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर हमें बिल्कुल भी ठंडा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपको पानी चाहिए तो आप एक चम्मच जितना गर्म पानी ही डाल दें। देखिए, अभी अच्छे से गूंद लेने के बाद हम चकली मेकर को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे पहले। आटा डालकर हम ऊपर का ढक्कन जो है वो हम बंद कर देंगे। अब हम हल्के से चकलियाँ डाल देंगे। यहाँ पर मैंने पेपर लिया है, आप चाहो तो प्लेट के ऊपर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर आप चकली का साइज़ छोटा या फिर बड़ा भी रख सकते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपकी चकली कैसे बने हैं। यहाँ पर मैंने तेल रख दिया है गरम करने के लिए। देखिए, अब ये काफ़ी गर्म हो चुका है तेल हमारा। तो अब हम एक एक करके चकलियाँ डाल देंगे।
जितने बैठते हैं चकलियाँ उतना ही डालिएगा, ज़बरदस्ती से ज़्यादा भी मत डालिए, नहीं तो चकली जो है वो कच्चे रह जाएंगे। और गैस का फ्लेम जो है वो हमें मीडियम ही रखना है, ज़्यादा हाई या फिर ज़्यादा लो भी हमें नहीं रखना है। अगर ज़्यादा हाई रख दिया आपने तो अंदर से कच्चे रह जाएंगे चकलियाँ, अगर लो रख दिया तो चकली जो है वो ऑयली बन जाएंगे। देखिए अब हम इसी तरह से सारे चकलियाँ जो है वो तल के लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या फिर मेरी वीडियो ये पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बगल में जो बेल आइकॉन है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसे ही मेरे नई रेसिपी के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिल सके। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे हम ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। बाय।